हेलो दोस्तों, मैं हूं सुजीत चौधरी। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel GMEP with Sujeet Chaudhari में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं लेकर आया हूं आप सभी के लिए Histopathology and Cytology से पार्ट वन, जिसमें मैंने ऐड किए हैं twenty most important multiple choice question and answers. तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बने बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ढेर सारे क्वेश्चन आंसर्स आपको मिलते रहिए। आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है, microscopic study of normal tissue of the body is known as option A histopathology, option B histology, option C cytology या फिर ऑप्शन डी नन ऑप्शन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी histology. दोस्तों अगर इसमें पूछ लेता कि एबनॉर्मल टिश्यू के माइक्रोस्कोपिक स्टडी को क्या कहते हैं तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता वो हो जाता Histopathology. दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the basic substance of all living things are called option A cell, option B tissue, option C protoplasm या फिर ऑप्शन डी ऑर्गन। दोस्तों लिविंग थिंग्स के जो बेसिक सब्सटेंस है उनको क्या कहते हैं? तो दोस्तों उनको हम प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। दोस्तों अगर unit of all living things पूछता है तो यहाँ पे हमारा आंसर सेल हो जाता। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रोटोप्लाज्म। पढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the eosin solution used in H and E stain are prepared from. दोस्तों एच एंड ई स्टेन को बनाने के लिए कौन से इओसिन सॉल्यूशन का यूज किया जाता है? Option A eosin Y, option B eosin Z, option C eosin C या फिर ऑप्शन डी इओसिन आर। तो दोस्तों एच एन ई स्टेन को बनाने के लिए मोस्टली यूज करने किए जाने वाला जो हमारा इओसिन है वो है इओसिन वाई। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे।
Tissue processing units are also known as option A histokinette, option B histomat, option C histobath या फिर ऑप्शन डी हिस्टोफॉर्म। दोस्तों टिश्यू को प्रोसेस करने वाला जो यूनिट है यानी कि जो मशीन है वो क्या कहलाता है? तो दोस्तों उसको कहा जाता है हिस्टोकाइनेट। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हिस्टोकाइनेट। दोस्तों ये देखिए डायग्राम में हमारा जो है टिश्यू प्रोसेसिंग यूनिट है और दोस्तों ये ऑटोमेटिक हमारे टिश्यू को प्रोसेस कर देता है और इसको हिस्टोकाइनेट कहते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Section cutting machine is also known as option A microtome, option B histomat, option C histocut या फिर ऑप्शन डी हिस्टोफॉर्म। दोस्तों सेक्शन कटिंग मशीन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको कहते हैं माइक्रोटोम और हमारा जो पहला ऑप्शन है वो हमारा राइट हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों डायग्राम में ये है हमारा माइक्रोटोम और Histopathology में हमें इसी से सेक्शन कट करना होता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Smear should be prepared and fixed immediately for cytology because option A exfoliated cell degenerated rapidly, option B exfoliated cells may be blown away, option C the nuclei of the cells get extruded from the cell या फिर option D cytoplasm develops granularity. दोस्तों हमारा जो आंसर है वो है option number A exfoliated cells degenerated rapidly. दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है flame cells are observed in option A multiple myeloma, option B bronchogenic carcinoma, option C Ewing sarcoma या फिर ऑप्शन डी रेटिनोब्लास्टोमा। दोस्तों फ्लेम सेल्स किसमें ऑब्जर्व किए जाते हैं? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option number A multiple myeloma. दोस्तों मल्टीपल माइलोमा एक वाइट ब्लड सेल का कैंसर है जिसमें जो हमारा सेल्स है वो फ्लेम की तरह दिखाई देता है। दोस्तों ऑप्शन नंबर जो बी है ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा, ये हमारा लंग्स कैंसर से रिलेटेड है। और दोस्तों जो हमारा थर्ड ऑप्शन है एविंग्स का सार्कोमा, ये हमारा बोन कैंसर में आता है। और जो हमारा लास्ट ऑप्शन है रेटिनोब्लास्टोमा, ये हमारा आई कैंसर में आता है और ये कैंसर जो है बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। 22 pairs of somatic chromosome are called as option A autosomes, option B sex chromosome, option C both A and B या फिर ऑप्शन डी नन ऑप्शन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए ऑटोसोम्स। दोस्तों ह्यूमन में 22 पेयर्स ऑफ ऑटोसोम्स होते हैं जबकि 1 पेयर सेक्स क्रोमोसोम होते हैं। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which fibre is called yellow fibre? दोस्तों कौन सा फाइबर येलो फाइबर कहलाता है? Option A collagen, option B reticular fibre, option C elastic fibre या फिर ऑप्शन डी नन ऑप्शन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option number C elastic fibre. दोस्तों डायग्राम में देखिए इलास्टिक फाइबर आपको दिख रहा होगा। दोस्तों इलास्टिक फाइबर को येलो फाइबर भी कहा जाता है। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है decomposition of tissue caused by invasion of bacteria is called. दोस्तों बैक्टीरिया द्वारा आक्रमण किए गए टिश्यू जब सड़ जाता है तो उसको क्या कहते हैं? Option A putrefaction, option B autolysis, option C both A and B या फिर option number D none option. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए पुट्रीफैक्शन। दोस्तों पुट्रीफैक्शन। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A fixative which is prepared after mixing two or more solution is called. Option A simple fixative, option B compound fixative, option C bone fixative या फिर ऑप्शन डी यूरिन फिक्सेटिव। दोस्तों वह फिक्सेटिव जो दो या दो से अधिक सॉल्यूशन से मिलकर बना होता है क्या कहलाता है? तो दोस्तों जब कोई फिक्सेटिव दो या दो से अधिक सॉल्यूशन से मिलकर बना होता है तो उसे हम कंपाउंड फिक्सेटिव कहते हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option number B compound fixative. दोस्तों सिंपल फिक्सेटिव की बात करें तो ये हमारा सिंपल केमिकल से मिलकर बना होता है जो फिक्सेशन में ज़्यादा टाइम लेता है, यानी कि टिश्यू को फिक्स करने के लिए ये टाइम ज़्यादा लेता है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, a high temperature during fixation increases option A putrefaction, option B autolysis, option C swelling effect या फिर ऑप्शन डी नन ऑप्शन।
दोस्तों, जब फिक्सेशन के टाइम टेम्परेचर हाई हो जाता है तो टिश्यू के साथ क्या होता है? तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी ऑटोलिसिस। दोस्तों, हाई टेम्परेचर होने से टिश्यू का जो है ऑटोलिसिस होने लगता है, यानी कि स्वतः ही उसकी जो कोशिकाएं हैं वो नष्ट होने लगती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। A fixative on a specific part of cell is called, option A simple fixative, option B mercuric chloride, option C cytological fixative या फिर option D micro anatomical fixative. दोस्तों, फिक्सेटिव जो सेल्स के स्पेसिफिक पार्ट के लिए यूज किया जाता है क्या कहलाता है? तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option number C cytological fixative. बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Fixative which contain glacial acetic acid is called, option A formal saline, option B Carnoy's fluid, option C both A and B या फिर ऑप्शन डी नन ऑप्शन। दोस्तों, जिस फिक्सेटिव में ग्लेशियल एसिटिक एसिड मिक्स होता है उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा option number B Carnoy's fluid. दोस्तों, उस फिक्सेटिव को कार्नॉयस फ्लूइड कहते हैं। दोस्तों, कार्नॉयस फ्लूइड का जो कंपोजिशन है वो है ethanol 60%, chloroform 30%, glacial acetic acid 10% और फेरिक क्लोराइड 1 ग्राम। दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which fixative is used for the section cut by cryostat? Option A cold acetone, option B buffered formal saline, option C absolute ethyl alcohol या फिर ऑप्शन डी फॉर्मलिन। दोस्तों, किस फिक्सेटिव का यूज जो है क्रायोस्टेट के सेक्शन कट के लिए किया जाता है? दोस्तों, क्रायोस्टेट क्या है? क्रायोस्टेट एक प्रोसेसिंग मशीन है। क्रायो का मीन्स दोस्तों कोल्ड है और स्टेट का मीन्स स्टेबल यानी कि स्थिर है। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option number A cold acetone. दोस्तों, कोल्ड एसीटोन का जो यूज है क्रायोस्टेट के लिए किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The other name of Zenker's formal is, option A Hales fluid, option B Bouin's fluid, option C Zenker's fluid या फिर ऑप्शन डी नन ऑप्शन। दोस्तों, ज़ेंकर्स फ्लूइड का दूसरा नाम क्या है? तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर वो option number A Hales fluid. दोस्तों, इसकी कंपोजिशन क्या है?
Mercuric chloride 50 gram, potassium dichromate 25 gram, sodium sulphate 10 gram, water 1 litre या 1000 ml, glacial acetic acid 5 ml। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है formaldehyde is produced by the oxidation of solution. दोस्तों किस सॉल्यूशन के ऑक्सीडेशन से फॉर्मल्डिहाइड बनता है? Option A formalin, option B formic acid, option C methanol या फिर ऑप्शन डी पैराफॉर्मल्डिहाइड। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी मेथेनॉल। दोस्तों मेथेनॉल के ऑक्सीडेशन से जो है फॉर्मल्डिहाइड बनता है। दोस्तों फॉर्मलिन और फॉर्मल्डिहाइड में क्या अंतर है? दोस्तों फॉर्मल्डिहाइड एक कलरलेस गैस है जो वाटर सॉल्युबल और फ्लेमेबल है, जबकि दोस्तों फॉर्मलिन एक लिक्विड है जो फॉर्मल्डिहाइड और वाटर के मिक्सर से बनता है। दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 40% formaldehyde is equal to dash percent of formalin. Option A 25%, option B 50%, option C 75% या फिर ऑप्शन डी 100%। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी 100%। दोस्तों 40% फॉर्मल्डिहाइड को हम 100% फॉर्मलिन के बराबर मानते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। Which fixative is a transport fixative for smear? Option A Carbowax, option B mercuric chloride, option C 10% formal saline या फिर ऑप्शन डी नन ऑप्शन। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए कार्बोवैक्स। दोस्तों Cytology में स्मीयर को फिक्स करने के लिए कार्बोवैक्स फिक्सेटिव का यूज किया जाता है, जबकि मर्क्यूरिक क्लोराइड और 10% फॉर्मल सेलाइन का Histopathology में टिश्यू के फिक्सेटिव के लिए यूज किया जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों लास्ट क्वेश्चन पे। हमारा लास्ट क्वेश्चन है vapour of osmium tetroxide affects which part of the body. दोस्तों ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड का जो वेपर है वो बॉडी के किस पार्ट को इफेक्ट करता है? Option A eye, option B lungs, option C both A and B या फिर ऑप्शन डी लीवर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option number C both A and B.
दोस्तों, ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड का जो वेपर है वो आँखों और फेफड़ों दोनों को प्रभावित करता है। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक के बटन पर क्लिक कर दीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ढेर सारे क्वेश्चन आंसर आपको मिलते रहें। Thank you so much.